राइट मैसेज, राइट कम्मुनिकेशन, कंट्री इंसाइड नियूज आया है, जहां फेक्ट्री के बाहर पार्किंग में खड़ी, एक स्प्लेंडर सिल्वर कलर की स्प्लेंडर मोटर साइकल को, एक चोर आता है और 35 मिनट उस गाड़ी के उपर वो हाँच साफ करता है, उसको खोलता है, सभी गाड़ीों को चेक करता है और ले करके चला जाता है, कहीं न कहीं सवाल फैक्टरी के कामकाईज पे भी उठता है पुलिस परसासन के काम पे भी उठता है क्योंकि पुलिस परसासन अगर चाक चोबंद रहे तो ऐसी चोरी की वरदाते नहीं होंगी फैक्टरी की विला परवाही सामने दिख रही है एक मजदूर अपनी बरसों की मेहनत और कमाई इकठा करके गाड़ी खरिदता है जिसके चोरी हो जाने के बाद कुछ नहीं होता, गाड़ी मिलता ही नहीं है मुश्किल से 5% गाड़ियां ही रिकबर हो पाती है, जिनको पुलिस डूण पाती है तीन दिन हो गया इस मामले को, पर अभी तक कोई भी करवाई नहीं की गई है जिनकी गाड़ी थी, रिंकु कुमार ने कंप्लेन भी दर्ज कराई है वो फैक्टरी में काम करता है, फैक्टरी के तरफ से ही बाहर गाड़ी खड़ा करवाई जाती है कैमरा लगा हुआ है, कैमरे पे एक बंदा बैठता है, हमें इसा निगरानी के लिए और पूरे 35 मिनट का एक फुटेज है, जिसमें दिख रहा है कि हरे गाड़ीों को वो सक्स चेक करता है लौक तोड़ता है, और बाद में एक गाड़ी लेकर के चला जाता है जिसकी कोई सिनाकत नहीं करता, अगर टाइम रहते, समय रहते फैक्टरी का वर्कर जो भी कैमरे के उपर बैठता है निगरानी के लिए अगर वो देख लिया होता तो चोर पकड़ा जाता एक गरीब की महिनों की कमाई, सालों की कमाई नुकसान नहीं होती और पुलिस के उपर भी सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि सानेवाल थाना के अधिन जो कंगनवाल चोकी है उसी के बिल्कुल एक किलोमीटर के दाइरे में ही ये गटना हुई है और चोर आता है बिल्कुल जैसे खुलेयाम लेकर के जा रहा है उसको किसी का डर ही नहीं है, बिल्कुल डर दिखी नहीं रहा है तो कहीं न कहीं पुलिस के सवाल पर भी पुलिस के काम पर भी सवाल खड़े हो रहे है बने रिये कंट्री इंसाइड निउस के साथ मेरे सयोगी के साथ मैं निकल दुबेल लोदियाना पंजाब